स्टॉर्य गाइज मुझे नहीं पता था कि तुम लोगों में ऐसा कुछ रिच्वल होता है हाँ पिर ये तो करना शहिए हम हमेशा खाने से पहले अल्ला ताला से प्रेग करते हैं येस रिच्वल नहीं स्पिरिच्वल हम ही पहले भगवान को भोग उपर करते हैं और उसके बाद प्रे करके खाते हैं लेकिन तुमारा भगवान यहां के कैसे खा सकता है जैसे वो तुमारी दुआ कानों से सुन सकता है वो वैसे ही यहां पर आके खा भी सकता है भगवान का फॉर्म पर्सनल है अगर वो कानों से सुन सकते हैं तो मुझ से आके खा भी सकते हैं उनके कान और मुझ दोनों है शारीनी तुम प्रेनी कलती है खाना खाने से कले नहीं लेकिन मेरे चाचा ने एक बार कहा था कि हमको वो गॉड ओ फूड को और फार्मर्स को थांकी बोलना चाहिए यू मीन अन्यपुर्न देवी और गॉड ओ फूड येस हमें उन्हें थांक करना चाहिए और साथने फार्मर्स को भी अब ही सोचो पानी ना हो हवा ना हो उपजाओ मिट्टी या धर्ती मा ना हो तो फार्मर क्या कर लेगा अब तुम किस को थैंक करेगा तुम किस गॉड को मानता है मैं से किसी कॉड को नि मानती लेकिन I think Shiva is a big god See, I am very sorry बट आपने वो बडे बगवान का स्टोरी तो सना होगा ना जहां वो अपनी मरी हुई wife को शोल्डर पर लेकर पूरी इंडिया का चक्का लगा रहा है अब तुम मुझे बताओ जो गॉड अपनी वाइफ के मरने पर ऐसे common man की तरह होता है वो गॉड हो सकता है क्या अच्छा, maybe, I don't know much about this story पर्ट, he is very famous और नौर्प में तो राम जी भी बहुत फेमस है ना उनका स्टोरी तो तुमको पता होगा न सबको पता है उनकी वाइफ को रावल ले गया था हाँ, पता है अब तुम मुझे बताओ वो गॉड है, वो अपनी वाइफ को भी अकेला नहीं बचा के ला सकता उसको अपनी वाइफ को बचाने के लिए भी वानर सेना की हेल्प चाहिए और उस वानरों को भी तुम फूच्टा है आएम सॉरी और गीता तुम तुम कृष्णी को मानती हो और वो तो हल लड़की के साथ रास बीला कले रहते थे ऐसा कैसा करेक्टर है गौट का जैसे हल लड़की से प्यार हो जाता है और वो खुडड़के अपना जनमिसान छोड़कर चले गए थे गौट को कभी डर लगता है क्या और जिसे खुड़ड़ लग रहा है वो तुम लगगी है कैसे करेगा शिट यार तुसर सो कॉंप्लिकेट इं गंफूजिंग इनना पासिफा आई नो वाट यार तुसर सो अरजनमिसान भगवान की लीलाओं को समझना इतना आसान नहीं है उसके लिए शास्त्रों का अध्यन करना पड़ता है और वो भी एक प्रमानेक गुरू के अंडर रहके उनकी शरन लेके अब अगर तुने शास्त्र बड़े होते तो तुमको ये पता होता कि शिवजी ने जो emotions उसमें दिखाए थे वो शोक नहीं विरह था विरह विरह दोनों सेम नहीं होते क्या भगबान भगवत गीता में शोक करने वाले विक्ति को मूर्ग पता दे है अपनों की मौत पे आसु भाना शोक है लेकिन वहीं रामायन देखते देखते जो आसु निकले न वो विरह है विरह और ऐसे विरह से हमारा भगबान की प्रती प्रेम बढ़ता है तो जिस तरह से शिव जी ने विरह को दिखाया था उसी तरह राम जी भी सीधा मया के जानने के बाद विरह में बटकते हुए लिए लिए और यही नहीं सीधा देवी इतनी प्योर है ना कि उन्हें राम जी के लावा कोई टच भी नहीं कर सकता था रावाण जिनको लेके गया था वो छाया सीधा देवी थी असली सीधा देवी तो अगनी में समा गई थी और वो अगनी परिक्षा के वक्त बहार आई थी और असे बाद नो किया बोल रही थी? भगवान राम को अपने पत्मी को बचाने के लिए वानरों के मतद लेनी पड़ी थी I mean God is all powerful, right? हाँ, I mean वो अकेले भी तो मार सकते थे ना या शालिनी, अगर तुने कभी रमायन पड़ी होती तो तुझे पता होता जब खर और दूशन आये थे अपने 15,000 ऐसे दानवों के साथ जो इंसान को खा जाते थे उन सब के साथ राम जी ने अकेले बिला किसी की हेल्प के उन सब के चितरे उड़ा दिये थे अब ऐसे राम के लिए रावन को मारना मुश्किल है क्या? अरे उन्होंन तो एक छोटी सी गिलेरी तक को अपनी सेवा में लगा लिया था और हम हनुमान ची की पूजा इसलिए करते हैं क्योंकि भगवान तक पहुशने का रास्ता उनके भगतों की सेवा है जब भगवान देखते हैं कि मेरे बक्तों का गुडगान हो रहा है या कोई सेवा कर रहा है तो वो बहुत खुश होते हैं जैसे मैं तेरी मॉम के सामने अगर तेरी तारीफ करूँ तो वो खुश होती है ना पॉइंट इसी तरह भगवान हमसे खुश होते हैं जब हम उनके भगतों की सेवा करते हैं, पूजा करते हैं, और रही बात 33 करोड देवी देवता की, आसिपां, तुम मुझे ये बता, what is your favorite genre in movies? और शाल्मी तेह रूमानिक अनकाशियल होता हैं, वैसे ही भगवान ने हर किसी की नेचर के व्यक्ति के लिए उसके नेचर के अनसार, वेध और पुराण दिये हैं, और उनी पुराणों को फॉलो करके, लोग अपनी देवी देवता की तरफ अट्राक्ट होते हैं, और ये जरकार चलाने के लिए इतनी सारी पोजिशन्स होती है वैसे ही इस पूरे ब्रहमांट को चलाने के लिए अलग-अलग देवी देखताओं की जरुवत पड़ती है तो मतलब वो अपनी पोजीशन का मिस्यूज करेंगे किसी भी लड़की के साथ कुछ भी करेंगे रास लीला करेंगे टॉप असिफा नो यह प्रॉसिंग द लाइन तुझे पता ही क्या है क्रिशन के बारे में जो लोग बोलते है कि क्रिशन करे तो रास दीला है हम करे तो जीला है उनको पोलो पहले भागवतम पढ़ ले ठीक रा मैं अपना ये होस्तेली दिखा दे आसिफा क्या तुम जानते हूँ द्वारका में भगवान शिरी कृष्णा की 16,108 रानिया थी और सब के अलग-अलग महल थे और हर एक महल में शिरी कृष्णा सब के साथ होते थे एक ही समय पर रोज सारी रानिया क्रिष्णा से खुष थी और उन सब के ज़रूरते क्रिष्णा पूरी करते थे क्या किसी नार्मल से इंसान के लिए ये सब समभव है। आज के टाइम पे तो एक ही नहीं समलती लेकिन उस टाइम सारी रानिया एक दूसरी के साथ खुश थी और उन्हें खुश क्रिश्न रखते थे क्यों? क्योंकि वो भगवान है और रही बात ब्रच की गोपियों के साथ रास दिला करने की तो इतना जान लो कि रास दिला के टाइम पर करोडो गोपियां थी और क्रिश्न पूरे टाइम हर एक गोपि के साथ मौझूद थे और उनके साथ डांस कर रही थे एक टाइम पर करोडो गोपियों के साथ ये सब बहुत दीब ली लाया है और ये सब तभी पता चलेगी जब साथूं के संख में रहे के शास्तरों को पढ़ा जाएगा हवा में तीर चलाने से या सुनी-सुनाई बातों का यकीन करने से कुछ नहीं होनगा और रही बात अपने भक्तों को बचाने की तो भगवान ने तो अपने भक्त परीक्षित महाराज को गर्भ में बचाया पांच साल के प्रहलाद महाराज के लिए नर्सिंग अवतार लेकर आए और उनको बचाया यहां तक ही हो अपने गुरुदेव सांधी पानी मुरी की बेटे को मरने के बाद वापस लाए और उनको जिन्दा किया I'm really impressed यार Hindu होते वे भी मुझे facts पता ही नहीं थे नेरे parents ने मुझे कभी इन सब चीजों के बार में बताया ही नहीं हाँ, parents ही तो गलती है लेकिन हम भी तो मही कर रहे है जो अनों ने किया यह नोट लर्निंग अबाउट आर कल्चर, नोट रीडिंग रमायर, महभारत और भगवर्धीता आजको तो यह सब कुछ रीट करना बहुत पीजी भी है और अपने बच्चों को भी पढ़ाए जाकर इस वीडियो को जितना हो सके उतना शेयर करिए ताकि कोई और लड़का या लड़की इस केरला स्टोरी का शिकार ना पढ़े और हाँ, इस वीडियो को लाइक करें और भक्ती टुड़े चैनल को सब्सक्राइब करें